आद आप सहारा न्यूज नेटवर्क में आपका खेर मक्तम है आप देख रहे हैं आलमी सहारा खबरनामा लेकर हाजिर हूँ मैं मुई इशाद आप सबसे पहले एक रज़ा सुर्प्लों पर हर याड़ा में उलड़कर एकज़ेट फोल बीजेबी को सबकत हासिल लगतार तीसरी मरतबा सरकारा बनाने की तयारी जमू कश्मीर में कॉंग्रिस और नेशनल कॉंफरेंस का इताहत कामियाब मैभुवा मुक्ति नेदी मुबारक बाद मगर्वी बंगाल के वीर भूम सिले में कोईले की कान में धमाका हासे में कई मजदूरों की माउथ कई लोग जखने पाकिस्तान में अपने इंजीनियरों की हलाकत पर चीन नाराज चीनी शेहडियों की सलामती के लिए सक्क ख़दम उठाने की बहुने और खसाम ब्रिगेड ने तेल अबीब को M90 रोकेटों से बनाया निशाना पासदारान इनकलाब ने कहा अब कोई हमाकत न करे इसराईल जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 317 हटने के बाद पहले एसमेली एलक्शन में कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस के इंडिया अत्थाद ने बाजी मार ली है यहां उनके सरकार बनने के आसार साफ हो गए हैं महबूबा मुफ्सी ने भी नेशनल कॉंफरेंस की बनने वाली सरकार को अपनी हमायाद देने का इलान पहले से ही कर रखा है और नेशनल कॉंफरेंस ने भी उसे अपनी सरकार में शामिल रखने का इशाराद दिया है सोस है इस बात का, बहत अफसोस है, क्योंकि वो जीतना है, हमें पूरा पता था वो जीतेंगे, मगर मेरे रिखाल से इंटर्नल डिस्प्यूट चो उनमें थे, उसने टोल दिखाया है। मैं समझता हूं, अमर अब्दुल्ला जो है, वो सीम बनेंगे। फारुक अब्दुल्ला ने मज़िद कहा कि लोगों ने हमारी बात सुनी है और हम पर भरोसा किया है, वो उनके शुक्र गजार हैं, उनका कि हमें इस दवाव को खत्म करना होगा, यहां अवाम का राज होगा, पुलिस का राज नहीं होगा, हमें बेगुनाह लोगों को जेल स को बढ़ाना है, दस साल के बाद, लोगों ने अपना इतमाद हमें दिया है, और हम उमीद करते हैं, अल्ला से मांगते हैं, कि हम इनके उमीदों पर पूरा काइम हों, और इनकी मुश्किलें दूर कर सकें, यह हमारा पहला काम है, जो खारुप साब ने कहा था, कि बीज़े हूँ, और उमीद करता हूँ, कि हम उनकी उमीदों पर, जो उनने हमें दिखाई हैं, कि हम पूरा उतरें, जो उमीद आपको लोगों पढ़े, आपकी तरफ से कुन सा बरोसा आप जिलाना चाहेंगे लोगों को, जो मिजरीज हैं उनमें, जो शिक्वे शिकायते हैं, उनको मीडिया के लोग, जो सच बोलने के लिए अंदर हैं, उनको बाहर निकालेंगे, कि सच काइम रहना चाहिए, सच ही हमें आगे ले जाएगा, और मीडिया आजाद होगा, इंशालला, और मीडिया लिखेगा, मगर सिर्व एक चीज़ मैं मीडिया से गुजारिश करूँगा, नफरुतों को ने दिखाना है, हमने महबतیں बढ़ानी है, हिंदु मुसल्मान में इतबार पैदा करना है, वही सबके बड़ी चीज़ है, बढ़ गाम में अपनी जीत के बाद नेशनल कॉनफरेंस के लेडर अमरदुनला ने अपने वोटरों का शुरिया अदा किया, इस मوق अदम करने के लिए आये थे, मैदान में उनका खुद ही कोई नाम और निशान नहीं रहा, हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, हमारा फर्ज बनता है कि हम अपने आपको इन वोटरों के लायक साबित करें। एक मौका जो है, हासिल हुआ है, जमू कश्वी नाशनल कॉन्फरेंस को पिछले पांच साल से खतम करने की मुकमल कोशिश की गई थी, यहां बहुत सी ऐसी तंजीमें खड़ी की गई, जिनका मकसद था नाशनल कॉन्फरेंस को खतम करना, लेकिन अल्ला का फजल है, कि जो ह हमें खतम करने के लिए आये थे मैदान में, वो खुद ही, बतलब उनका कोई नाम निशान नहीं रहा, लेकिन हमारी जिम्मेदारियां बढ़ जाती है, अब हमारा फर्द बनता है कि हम अपने काम के जरीए, अपने आपको इन वोटों के काबल और लायक समझें, जो के अग कर सके, अब ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, अब हमारी जिम्मेदारी बनती है, अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम लोगों के लिए जो है काम करें और जमू कश्मीर को इस दलदल से निकालें, हमारे लिए अब ये अब जरूरी ये बन जाता है कि मरकज के साथ एक ए ताके जम्हु कश्मीर के जो मुश्किलात हैं, मुटालबे हैं, परिशानिया जो हैं, उनको हम हल करना शुरू करें पीड़ीबी के सरबरा मेववा मुफ्ती ने नेशनल कॉंफरेंस और कॉंगरेस को उनकी शांदार जीत के लिए मुबारक बात पेश की है उन्होंने जम्हु कश्मीर के लोगों को भी मुस्तेकम सरकार के लिए वोट देने पर मुबारक बात दी है नेशनल कॉंफरेंस और कॉंगरेस की कयादत है, लीडर्शिप है, उनको मुबारक बात देना चाहती हूँ, उनकी बड़ी शांदार काम्याबी हुई और उसके साथ साथ जम्हु कश्मीर के लोगों को भी मुबारक बात देना चाहती हूँ, कि उन्होंने एक स्टेबल गॉवर्मेंट के लिए वोट डाला, क्यूंकि पिछले दस साल से जो हालात रहे जम्हु कश्मीर में, बिल्कुसुस दो हजार उन्हीस पांच अगस के ब बहुत मुश्किल हालात के बावजूद वोट डाला, उनकी भी बहुत शुक्र गुजार हूँ, और उनसे यही अपील करूंगी कि हमत नहीं हादनी चाहिए, उतार चड़ावाते रहते हैं, और मुझे इस बात की खुशी है कि जिस तरह से लोगों ने वोट किया, एक स्ट शरारते हो सकती थी, बहुत सारी उत्तल फतल हो सकती थी, और कहीं न कहीं यहां के जो लोगों ने मेंडेट दिया है, उसको डिफीट करने की बात हो सकती थी, इसलिए, आई कॉन्गरचलेट आल अफ देम, इस्पेशली पीपल आप जमुए और कश्मीर, जोनों ने बहुत जो है, सोच समझ के एक स्टेबल गावर्मेंट के लिए वोती है, आम आद्मी पार्टी के लिडर संजे सिंग ने जमुए कश्मीर के डोड़ा में आम आद्मी पार्टी को मिदवार मिराज मलिक की जीत पर तफसरा करते हो, इसे बहुत आहम खरातिया है, उन्हों कहा है कि ह बहुत बड़ी खुसकबरी है कि इतने सुदूर इलाके में डोड़ा के अंदर आम आद्मी पार्टी के युवा नेता महराज मलिक जी जीते हैं, और जुजहारू नेता है, बहुत जमीन पर उस व्यक्ति ने काम किया है, बहुत खुशी है पूरी आम आद्मी पार्टी को, कि आम आद्मी पार्टी का कार्वा, अर्विंद केजरिवाल जी का कार्वा, उनकी इमानदारी की राजनीती देश के अलग-अलग हिस्सों में पहुँच रही है, और मैं समझता हूँ कि जो मॉडल हमारा दिल्ली पंजाब का है, अब उसकी चर्चा जमु कस्मीर में भी हरियाना के जो परिनाम आए हैं, उसके बारे में हम लोग बैठेंगे और उसके बारे में समीक्षा करेंगे, निश्चित रूप से आम आद्मी पार्टी आज एक रास्टिये दल के रूप में पूरे देश में अपना विस्तार कर रही है, और ये हमारे निता केजरिवाल ज जिंती के बाद एक्जेट पॉल के सब अंदाज ये खलस साबित हुए, बीजेपी यहां न सिर्फ सबसे बड़ी पार्टी बन रही है, बनके वाज़े अक्सारित हाजिल करें के लगातार तीस्री मरतबा सरकार बनानी की पोजिशन में आ गई है, हाला के हाली में हुए लो अचिर्वाद जो प्यार दिया है, मैं उसके लिए लाडवा के लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं, मैं हर्याना के दो ग्रोड 80,000,000 लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं, और अपने लोग प्रधान मंतरी, वीशव के नेता, आधनिया नरेंदर मोदी जी, ये जी को देता हूं, उनके आशिर्वाद से, उनकी गाइडलाइन के अंदर, उनकी जो नीतिये हैं, उन नीतियों के उपर, हर्याना के लोगों ने मोहर लगाई है, मैं हर्याना की जंता का जहां दिल से धन्यवाद करता हूं, उनको प्रणाम करता हूं, वहीं आधनिया पूरे धन्यवाद के लोगों को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ अधनी प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के नितुत में जो दस सालों तक हरियाना के अंदर डबल इंजन की सरकार ने काम किया देश के अंदर जो प्रधान मंतरी जी के नितुत में अनेक युजनाएं गरीबों के लिए युवाओं के लिए किसानों के लिए मातर सक्पी के लाई गई उनी युजदाओं का परिणाम है कि हर्याना के अंदर फिर से तीसरी बार लोगों ने आदनी प्रधान मंतरी मोदी जी के नितोत में डबल इंजन की सरकार बनाई है हर्याना निश्चित रूप से तेजी से विकास की और आगे बढ़ेगा जो विकास का करम हर्यान में सुरू हुआ है वो कराम अनुबर रूप से जारी रहेगा मैं सभी संगठन के कारेकरताओं को हर्याना की जनता को सबको बढ़ाई देता हूं साथी वहां के मुख्यमंतरी आदनी नायाप सिंग सेनी जी को भी बहुत बढ़ाई देता हूं कि उनके सहर सरल ब्यवार के क लोगों ने भारती जनता पार्टी को वहां पर तीसरी बार बहुमत दिया है हर्याना के संदर में हमने चुनाव आयोग से आद दोपहर से लगातार शिकायत कर रहे हैं उनसे जवाब भी आया है उस जवाब का जवाब भी मैं दे रहा हूं और उसके बाद भी तीन या चार जिलों से बड़े गंबीर शिकायत आये हैं वो सब कल या परसो हम शुनावायों के सामने पेश करेंगे पर मैं फिर से दोराना चाहता हूं हर्याना के चुनाव के नतीजे अपरत्याशित हैं आश्यर यजनत हैं और इसको हम स्विकार नहीं कर सकते क्योंकि ये लोकतंतर की हार हुई है और तंतर की जीत हुई है लोक तंतर है और तंतर का कितना रोल है इसकी जास करेंगी है woven तोड़ी एक जगा से शकायत मिली है कोई मिली है और जिस प्रकार से wii है इसके एसाब से भी है लेकिन है नहीं आओ वह हमारे एसी सी वारे कम मिलेंगे जारी बात कहेंगे लेकिन इसमें कोई दो रहा नी आश्चे रिंचक्ट हुई हर्याना में कोई नी सोचा था जिस प्रकार से जल्ट आगे या प्रत्यासित है और जहां तक के देखेंगे कि जो बेलेट पेपर है पोस्टल बेलेट है उसमें कांग्रेस आगे और जहां इवियम है वहां भाजपा आगे हर्याना का महाल कुछ और लग रहा था बड़े से बड़े जर्निलिस्ट हो बड़े से बड़े विद्वावन हो या खुद बीजेपी के खुद नेता ही कॉंफिडेंट नहीं थे हर्याना के बारे में एक आश्यर जना के रिजल्ट आया है लेकिन लोगतंत्र है लोगतंत्र में जनता मालिक है जनता जिनको चुलती है इसका हम लोग स्वागत करते हैं परिदाम आया तो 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 आप देखिए एक तरफा है और इसमें पहले से हम ल सब राज्यों का चुनाओं अलग होता है अलग मुद्दे होता है अलग इशीूज होता है उससादार पर चुनाओं होता है हर्याना के जलाना से मशूर खातूर पहलवान और कॉंग्रिस के मिद्वा विनेश फोगाट ने अपनी जीत के बाद मीडिया से बात की और उने कहा कि ये हर उस लड़की की लड़ाई है जो इनसाफ पाने के लिए जद्द जहत के रास्ते का इंतखाब करती है प्रेंट में रहके एसा तो है नहीं की हम दोनों चीजे कर सकते हैं पूरे जुलान अभी दानसवा के जो ने जो मेरे को प्यार प्रेंट दिया है जितनी उमीद से मुझे वोट किया हर एक वोट को मैं चाहती हूं कि हर एक वोटर खुश होना जी जिनोंने मेरे पे उमीद जदाई है तो वो कोशिश रेगा हमारी उत्रपरदेश के लावबाद में मंगनी की तकरीब के दौरान खुशी में फायरिंग की गई जिसमें तीन बच्चों को गोली लगी तीनों बच्चों को नजदी की अस्पताल ले जाया गया जहां हिलाज के तोरान एक बच्चे की मौत हो गई यहासा यम्ना नगर में कर्च तो यात हुआ कि सूरज यादव पुत्र राज हरन यादव निवासी मेजजा कि शादी पप्पू यादव की पुत्री निवासी केच्वा थाना कर्चना के साथ तैह हुई थी आज उन्हीं दोनों का सगाई समारो गाउं केच्वा के अंदर चल रहा था तभी चार बज़े क करीब लड़की का भाई अमन यादव द्वारा लाइसेंसी असले से हर्श फायर किया गया उसमें छर्रे लगने से लड़के पक्ष के तीन बच्चों को तीन बच्चे उसमें घायल हो गए इनको तुरण थी पासी के अस्पताल ओर्गन हस्पिटल धिरकुर्ण में भरती क करीगी और मुकदमा अभी ओप पंजी क्रिफ किया गया है अभुक्त की रफ़तारी के लिए लबिश दी जा रही है वह टीमें लगा दी गई है इसमें लाइसेंस असलाहा के लिए निवर्श्टिकरंड की रिकोर्ट भी पिशिद कर दी गई है मगरी बंगाल के बीर भूम जिले में कोईले की कान में भायानक धमाका हुआ जानकारी के मताबिक हासे में कई मजदूरों की मौत हो गई है जबके कई लोग जखमी बताय जा रही है A.I.M.I.M. के सदर असद्दीन ओवैसी ने मोधी सरकार और संग पर बड़ा हमला बोला है ओवैसी ने कहा कि ना हिंदुस्तान के हिंदूों को खत्रा है ना मुसलमानों को कोई खत्रा है अगर हिंदुस्तान के मुस्लमानों, हिंदूों, दलीतों, आदिबासियों, सिख्खों और इसाईयों से किसी को खत्रा है तो वो नरेंदर मोदी और मोहन भागवत से खत्रा है RSS के सरसंचालक का बयान आया, कि भारत के हिंदूों को मुद्ध होना पड़ेगा, तब ही उनकी इपाज़त होगी और मोहन भागवत अपने हिंदू उसे कह रहे, कि अगर तुम को मुद्ध होंगा होंगे, तो जबान और कास को खत्म करना पड़ेगा मोहन भागवत से हम पूछना चारे मोहन भागवत, दस साल से तो आपके चेले मोडी भारत के वजीर आजम है दस साल के वजीर आजम के दौर में, बताओ मोहन भागवत हिंदूों को खत्रा पैदा हुआ है बताओ मोहन भागवत, ट्रिपल तर लाग का का कानौन तुमने तुम्हारी पार्टी ने बनाया तीन सो सक्तर अनकॉंस्टिटूशनल तरीखे से निक्वाया सी डबले का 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 कानौन सम्विधान के खाफ मजभ पर बनाया यूए पिय का कानौन और घंदा कर दिया तुमने क्या क्या कानौन बना दिये सिर्फ एक समूदाय के खिलाफ उसना नाम मुसल्मान है और उसके बाद मोहन भागवत दस साल के बाद कह रहे के भारत के 78 करोड हिंदूओं को खत्रा है अरे मोहन भागवत तुम तो मोडी की बेज़दी कर रहे हो तुम तो नरेंदर मोडी की धज्जिया उड़ा रहे हो दस साल के बाद भी मोहन भागवत को लग रहे के भारत के 78 करोड हिंदूओं को खत्रा है सदर जमूरिया दिरौबदी मुरूम ने मालदीब के सदर मुहम्मद मुईदू से मुलागात की मुईदू हिंदूस्तान के पांच रोधा दोरे पर हैं उनके इस दोरे से हिन्द मालदीब के वेज़ रिश्टे मजबूत होंगे वो पीर को सबसे पहले अपनी अहलिया साज़दा मुहम्मद के साथ राजगाट पहुँचे जहां उन्होंने महतमगादी को खराइज अखिरत पेश किया मालदीब के सदर मुहम्मद मुहिजू के हिंदूस्तान पहुचने पर वजिराज़म मोधी और सदर जमूरिया दिरोब्दी मुर्मू ने उनका पुर्तपाख खेर मुक्न किया दिल्ली के हैधरबाद हाऊस में मालदीब के सदर मुहम्मद मुईजू ने वजिराज़म दरेंदरमोधी से मुलाकात की इस मुलाकात में हिंद और मालदीब के बीच कई समझहोतों पर इतिफाख हुआ मुलाकात के बाद मालदीब में रूपे कार्ड से अदाइगी के शुरुआत हुई वजराजम नरेंदर मोदी और मालदीब के सदर मुहम्मद मुहिजू इस तरह के पहले लेंदेन के गवाह बने इस मोगे पर पीम नरेंदर मोदी और मालदीब के सदर मुईजू ने मालदीब में हनी माधू बेनाखवामी हुआएड़े के रनवे का वर्चोलिक तता किया फ्रेंड्स हमने रक्षा और सुरक्षा सईयों के दिबिन पहलूं पर विस्तार से चर्चा की एकता हार्बर प्रोजेक्ट में काम तेजी से चल रहा है हम मालदीब नेशनल डिफेंस फोर्सिस की ट्रेनिंग और कैपिसिटी बिलिंग में अपना सयोग जारी रखेंगे इंडियन ओशन रिजन में स्थीर्ता और समृद्ध के लिए हम मिलकर काम करेंगे हाइड्रोग्राफी और डिजास्टर रिस्पॉंस में सयोग बढ़ाया जाएगा कोलंबो सिकूरिटी कांकलेव में फांडिंग मेंबर के रुप में जुड़ने के लिए मालदीब का स्वागत है मालदीब के साथ मुहम्मद मुईजू ने भी इस मौके पर बताया कि हम एक विजन दस्तावेस पर मुत्तफिक हैं जो हमारे दो तरफ आरिश्टों की सम्त तेह करेगा We agreed on a comprehensive vision document charting the course of our bilateral relationship. A vision for comprehensive economic and maritime security partnership will encompass development cooperation, trade and economic partnerships, digital and financial initiatives, energy projects, health cooperation as well as maritime and security cooperation. India is a key partner in the socio-economic and infrastructure. Kharja Secretary Vikram Saini ने भी मालदीब के सदर मुहम्मद मुईजू के दोरे हिंद के आहम निकात पर रोश्टे डाली. So the president of Maldives, Dr. Mohamed Muitz, is here on a five-day state visit which began yesterday. They arrived yesterday in the late afternoon. He is accompanied by the first lady, by a very large number of cabinet ministers and a business delegation. In addition to the president's official engagements in Delhi, the delegation will also be visiting Mumbai tomorrow. And they will also visit Agra before that, and the visit will conclude in Bangalore, day after tomorrow. Yesterday, the external affairs minister, Dr. Jayashankar, called on President Mohitsov. This morning, the president was accorded a ceremonial welcome in the forecourt of Rajpati Bhavan by the Honorable President, the Prime Minister, and other distinguished delegates. This was followed by the president's visit to Rajkhat to pay homage to Mahatma Gandhi. Earlier today, the president and the prime minister held extensive discussions, both in the restricted and in delegation-level formats. And the prime minister also, in a special gesture, hosted a banquet lunch in honor of President Mohitsov. Just a short while ago, the Honorable Vice President and the Minister of Health and Family Welfare, Shri J.P. Nadda, have called on President Mohitsov. And later today, the president will have a meeting with Honorable Rajpatiji, who will also host a state banquet in honor of the president. Karachi के बैनलखवामी हमायड़े के पास हुए धमाकी में दो चीनी शेहरियों की मौत हो गई है. बलुचस्तान लिबरेशन आर्मी ने धमाकी के जिम्मेदार लिए है. चीनी सिफारत खाने ने हमली के मख़मत की है. और चीनी शेहरियों की सलामती के लिए कड़ी जाच और सक्थ ख़दब उठाने की बात की है. अलकसाम बिर्गेड ने तेलाबीब को M-90 रोकेटों से निशाना बनाया. दूसी तरफ इरान के पासदारान इनकलाब ने काया कि अगर इसराइल ने इरान पर हमले के खलते की तो पहले से ज्यादा सख जवाब देने के लिए इरानी विजाएले तयार है. पीर को दुनिया भर में फलस्तीन के साथ इत्तिहात का दिन मनाया गया. फलस्तीन के साथ यूम इत्हाद पर इस्तंबूल के गोल्टा टावर के पसमन्जर को फलस्तीनी पर्चम से जगमागाया गया इसराइल गजा जंग को एक साल पूरा हो गया है पाकिस्तान में इस मौके पर लोगों ने बड़ी तादाद में स्रड़कों पर इतजाज किया पर इस मुस्लिम मुकुर्णारों को सग強ाने के लिए ये पर्टेस्ट है अमरीका को बताने के लिए कितम, तुम देशफ़ी तैया रही कितम इस मुध के साथ नहीं खड़ी वी, अपना रोल अदा नहीं कर रही दिल्ली में बुध को होने वाले T20 क्रिकेट मैच के लिए बग्रादेश की क्रिकेट टीम दिल्ली पहुच गई है यहां अरुन जेटली स्टेडियम में भार्ती टीम के साथ 9 अक्तूबर को दूसरा T20 मैच खेला जाएगा हर याणा में उलडगा एक्जेट फोल बीजेपी को सबकत हासिल लगतार तीसरी मरतबा सरकारा बनाने की तैयारी जमू कश्मीर में कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस का इताहत कामियाब मैबुवा मुथ्ति नेदी मुबार्ग बाद मगर्वी बंगाल के वीर भूम सिले में कोईले की कानवे धमाका हासिय में कई मजदूरों की माउथ कई लोग जखने पाकिस्तान में अपने इंजीनियरों की हलाकत पर चीन नाराज चीनी शेहर्जियों की सलामती के लिए सक्क खदम उठाने की वार ने और खसाम ब्रिगेड ने तेल अबीब को एम डवे रोकेटों से बनाया निशाना पासदारान इनकलाब ने कहा अब कोई हमाकत न करे इसराइब खबर नामी में भी इतना ही जासत दीजिए आदा सारा कुड़ा